Victor Meyer test, इसमें याद रखना Victor Meyer Test में कैसे करेंगे जरा समझें। Victor Meyer Test में कुछ बातों को ध्यान रखना। H I, A G N O two, H N O two और क्षार यानी बेस। जो भी कोई alcohol दिया होगा, alcohol, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ध्यान रखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। alcohol, ठीक, alcohol में आप मिलाओगे पहले एच आई, फिर मिलाओगे आप ए जी एन ओ टू, ये सिल्वर नाइट्राइट है, सिल्वर नाइट्रेट नहीं है, ध्यान रखिएगा, ए जी एन ओ थ्री नहीं है, ए जी एन ओ टू है। फिर इसमें मिलाओगे एच एन ओ टू, ये है नाइट्रस एसिड। फिर इसके बाद कोई बेस मिला दोगे, कोई क्षार मिला दोगे, बेस या क्षार, हम क्षार भी बोल सकते हैं। तो ये तीन में से कोई भी एक चीज दिखाई देगी। यदि लाल दिखाई दे, रेड कलर दिखाई दे, तो वो प्राइमरी alcohol है। यदि ब्लू दिखाई दे, नीला दिखाई दे, तो वो सेकेंडरी alcohol है। यदि ये कोई कलर ना दिखाई दे, कलरलेस हो, तो ये टर्शरी alcohol है। ये एक छोटी सी बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये इस ऑर्डर को ध्यान रखना पड़ेगा। रिएक्शन बहुत आसानी से समझा दूंगा मैं आपको, ठीक है। ये कुछ छोटी-छोटी बातें ध्यान रखिएगा। अब समझने वाली बात यहां पर है कि आप इसके स्ट्रक्चर को जानें, नाइट्रस अम्ल के। दो बातें, पहली बातें कि नाइट्रस एसिड होता नहीं है लैब में, उसे बनाया जाता है तुरंत। तो zero degree Celsius, zero to five degree Celsius temperature पर N A N O two पर एच सी एल मिला करके इनको बनाया जाता है। दूसरी बात, टेम्परेचर पे ध्यान दीजिएगा, इससे ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो वो नहीं बनेगा, ये नाइट्रिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। दूसरी बात, एच एन ओ टू का स्ट्रक्चर होगा H O N double bond O, ये स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होगा।
इसमें ये दोनों के OH और O का रिएक्शन करने का तरीका अलग होता है। वो क्या, जरा देखें, OH और O दो, जिसमें O की रिएक्टिविटी ज्यादा होती, नंबर वन दे रहा हूं, ये ज्यादा रिएक्टिव है। कौन ज्यादा रिएक्टिव है? O ज्यादा रिएक्टिव है। उसके बाद आपका OH रिएक्टिव होगा, मतलब O को सफिशिएंट हाइड्रोजन मिल रहा है तो वो O reaction कर लेगा, पानी बना लेगा। लेकिन अगर कम हाइड्रोजन मिल रहा है तो OH करेगा। अब कितने पे काम करते हैं? OH दो दो अल्फा हाइड्रोजन मिलने पर OH इनसे रिएक्शन कर जाएगा और पानी बन जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास ओनली वन अल्फा हाइड्रोजन है, कितना? ओनली वन अल्फा हाइड्रोजन है, तो काम करने वाला है वो है OH। देख लें, इस तरह से काम करेगा। ठीक है, अब चलिए इतनी बातों को कर लें, इतनी बातों को समझ लें। याद रखना HI से, AgNO2 से, HNO2 से, और हमारा रिएक्शन होगा किसके साथ? किसी बेस के साथ। बेस में क्या ले सकते हो? कोई भी बेस ले सकते हो, NaOH ले सकते हो, KOH ले सकते हो, या कोई दूसरा बेस भी ले सकते हो। चले, इतनी बातें आपको याद रखना है। अब रिएक्शन करा रहा हूं। चले, फर्स्ट हम प्राइमरी alcohol को देख लेते हैं। प्राइमरी alcohol पर क्या रिएक्शन होगा कि वो रेड कलर देगा। प्राइमरी alcohol में मैं ले लेता हूं C H three C H two O H. First time किससे रिएक्शन बोला था मैंने? HI से। HI की जगह पे आप लिख सकते हो P four plus I two, क्योंकि फाइनली वो HI ही बनाता है। हाँ, ये इसका ये H और इसका ये OH। Alcohol HI से रिएक्शन करके वाटर मॉलिक्यूल देगा, निकल गया पानी HOH, और ये जो I है उसमें जुड़ जाएगा, तो बन गया है C H three C H two I. एक को समझेंगे बेटा, प्राइमरी समझ में आ गया तो सेकेंडरी आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद किससे रिएक्शन करने के लिए बोला था मैंने? मैंने बोला था AgNO2 से। बताओ यहां पर क्या नजर आ रहा है आपको? यहां पर आयोडीन है, यहां पर Ag है, Ag positive, iodine negative, वो दोनों मिलकर के निकल गया। क्या निकल गया? ये यहां से, ये यहां से निकल गया, निकल गया तो माइनस AgI।
ठीक है, ये निकल गया। फिर क्या बच गया, इधर से NO2 बचा है, इधर से इतना बचा हुआ है, तो क्या बन गया CH3 CH2 और ये NO2। इस तरह से ये कंपाउंड बन गया, एल्किल नाइट्राइट, एल्किल नाइट्राइट बन गया। अच्छा, अब यहां पर समझने वाली बात है कि ये इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ये एल्किल नाइट्राइट नहीं, नाइट्रो एल्केन के फॉर्म में ये कंपाउंड यहां पर बनता है, क्योंकि इसके स्ट्रक्चर के बेस पर आप जानो कि भाई A G O N double bond O होता है। मैंने कुछ दिन एल्किल हैलाइड के साथ रिएक्शन बताया था आपको, लेकिन जब ये इनके साथ रिएक्शन करेगा आर आई के साथ, तो ए जी और ये निकल जाएगा, लेकिन आप यहाँ पर N O N double bond O नहीं मिलता है, उसकी जगह पे मिलता है, ये चेंज कर जाता है और बनता है आर एन ओ टू। ये बातें आपके साथ हुई है, है ना, एल्किल हैलाइड में आपने देखा है। तो यहां पर इस चीज के तरफ आपको कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए कि क्या बना है, ठीक है। ये नाइट्रो है, नाइट्रो एल्केन बनता है। अब जो रिएक्शन होगा किसके साथ होना है, एच एन ओ टू से। एच एन ओ टू का मैंने स्ट्रक्चर बताया था थोड़ी देर पहले, वो क्या था, H O N double bond O. यहां पर ध्यान दो कि इस जगह पर जो हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन, दो अल्फा हाइड्रोजन है। कार्बन पर जो पहला कार्बन है ये वाला, ये सेकंड कार्बन कहलाएगा। पहला क्यों कहलाएगा, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप की तरफ से जुड़ा हुआ कार्बन ही पहला होता है, उसी को अल्फा कार्बन कहते हैं। तो अल्फा कार्बन पर दो अल्फा हाइड्रोजन है, इन दोनों से ये रिएक्शन करके निकल जाएगा। ये निकल गया, क्या बन गया, वाटर मॉलिक्यूल निकल गया। बच क्या गया, बच क्या गया, देखो इधर से बचा हुआ है सी एच थ्री सी और एन ओ टू, ये वाली जगह बच गई है दो वैलेंसी के साथ। अब इधर से दो वैलेंसी के साथ नाइट्रोजन बचा हुआ है और एक OH, इस तरह से इसको बोला जाता है नाइट्रोलिक एसिड। तो इस तरह से नाइट्रोलिक एसिड मिलता है आपको। अब इसकी रिएक्शन करा रहे हैं हम लोग, अब करा रहे हैं NaOH के साथ या कोई बेस के साथ। यहां पर आप सीधा चाहो तो आप कलर लिख सकते हो, रेड कलर का कंपाउंड मिलता है, या फिर इसके रिएक्शन भी लिख सकते हो। ये बेस है OH और ये एसिड है। एसिड में क्या होता है, कोई नॉन मेटल के साथ अगर OH जुड़ा है तो वो एसिड होता है। नाइट्रोजन नॉन मेटल है और इसके साथ OH जुड़ा हुआ है, एसिड है, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर इसका OH और इसका H, एसिड H देता है और बेस OH देता है, निकल गया पानी। चाहो तो इसका स्ट्रक्चर लिख सकते हो। तो ये जो बना हुआ है हमने यहाँ पर लिखा C H three C, C H three और सी है ये, ठीक है, सी एच थ्री सी और यहाँ पर है एन ओ टू और नीचे है एन ऐसे और ओ, यहाँ तक का स्ट्रक्चर सेम है और ये एन ए इसमें लग जाएगा। ये है सोडियम नाइट्रोलेट, ये रेड कलर का होता है और ये है सोडियम नाइट्रोलेट। अब अपनी कॉपी में एक बार बनाइए, हो सके तो बिना बनाइए, बिना देखे बनाओ और फिर वो पूरा का पूरा याद हो जाएगा। सोडियम नाइट्रोलेट। चलें जी, बहुत इजी है, लंबे रिएक्शन देखने को लगता है लेकिन है बहुत आसान। तो इस तरह से प्राइमरी alcohol को आप पहचान सकते हो। अगर रात ला, लास्ट में रिएक्शन के लास्ट में रेड कलर आ जाए। चलें, चलो आगे चलते हैं। सेकंड, सेकेंडरी alcohol, इसको कैसे पहचाना जाएगा? मेरे पास सेकेंडरी alcohol है C H three, C H three, C H O H. सबसे पहले किन से रिएक्शन करने के लिए बोला था मैंने? बोलो एच आई से। क्या बनेगा बताओ, चलो बताते जाओ क्या बनेगा, चलो बताओ जल्दी से। ओनली पढ़ाई पे ध्यान दो, इधर उधर नहीं। चलो ठीक है, बन-, बता दिए बच्चे ने। ये OH और ये H निकल गया पानी बनके, ये आई ओ एच की जगह लग गया, C H three, C H three, C और इस जगह पर आई लग गया। अरे ये सेकेंडरी alcohol में हो गया, ठीक है, और ये H तो ऑलरेडी इसमें है, सी एच आई, ओके। अब क्या होगा, इसका किसके साथ रिएक्शन है बोलो, ए जी एन ओ टू से। अब क्या होगा, ए जी और आई निकल गया, माइनस ए जी आई।
बच क्या गया NO2, C H three, C H three, C H, NO two बन गया। ठीक, अब किसके साथ रिएक्शन कराना है? रिएक्शन कराना है H O N double one O, nitrous acid से। क्या होने वाला है? अल्फा हाइड्रोजन एक ही है। जब अल्फा हाइड्रोजन एक होता है तो कहां पर रिएक्शन होता है? बोलो कहां पर रिएक्शन होगा इसमें? ओ पर कि OH पर? मैंने अभी समझाया था थोड़ी देर पहले, जल्दी बोलो। एक अल्फा हाइड्रोजन है, पानी बनाने के लिए क्या चाहिए? OH चाहिए कि एच ओ चाहिए? जी, एक H हो गया, OH चाहिए, इस तरह से ये पानी बन जाएगा। ये निकल गया पानी H2O, बाकी इसमें जुड़ जाएगा C H three, C H three, C N O two, और जो है ये, ये देखिए एक वैलेंसी बची और ये जुड़ गया एन डबल बॉन्ड ओ। ये एसिड नाइट्रोलिक एसिड जैसा है, नाइट्रोलिक एसिड नहीं है, ये एसिड नहीं है, एसिड जैसा है। एसिड नहीं है, एसिड जैसा है, इसमें क्या फर्क पड़ता है? देखिए एसिड हो तो OH होना चाहिए था, लेकिन है नहीं ऐसा, लेकिन वैसा ही स्ट्रक्चर है नाइट्रोलिक एसिड जैसा, इसलिए इसको कहा जाता है स्यूडोनाइट्रॉल। स्यूडोनाइट्रॉल बोलते हैं। फिर इसकी बेस से रिएक्शन करते हैं, NaOH मिला देते हैं, तो फिर ये ब्लू कलर का आता है, कोई रिएक्शन देने की जरूरत नहीं पड़ती है, यानी कि कोई कंपाउंड का फॉर्मूला लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये होता है ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाता है, नीला रंग आ जाता है। इस तरह सेकेंडरी alcohol की पहचान हो जाती है। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट, ये दोनों रिएक्शन को जब आप बारी-बारी से बना के देखोगे बिना कुछ किए तो पूरी बातें एकदम क्लियर समझ में आएगा, नहीं आएगा रिवीजन कर लो, वीडियो वापस करके चालू करो और फिर उसके बाद इनको देखना शुरू करो, बहुत आसानी समझ में आएगा। चले नेक्स्ट, अब थर्ड पे ध्यान देते हैं। सी एच थ्री, ये टर्शरी alcohol है, तीन बार सी एच थ्री एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, टर्शरी कार्बन पर ओ एच है, टर्शरी alcohol. रिएक्शन किससे कराओगे बोलो? एच आई से। एच आई से रिएक्शन कराओगे क्या होगा? इसका ओ एच, इसका एच निकल जाएगा पानी बन करके। फिर क्या होगा? C H three, C H three, C H three, C के साथ तीनों सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, इसके साथ आई आ गया। अब किसके साथ रिएक्शन कराओगे बोलो? बोलते जाओ बोलते जाओ। हाँ, ए जी एन ओ टू से रिएक्शन कराओगे। ए जी और आई निकल गया, ए जी आई, क्या जुड़ गया? एन ओ टू जुड़ गया। एन ओ टू। अब किसके साथ रिएक्शन कराओगे बोलो? नाइट्रस एसिड के साथ। क्या बनेगा बताओ, क्या बनेगा? सोचो कहां से कौन रिएक्शन करेगा। जैसे अभी तक किए थे वैसे ही कराना है। बोलो जल्दी से, जैसे अभी तक किए थे बिल्कुल वैसे ही रिएक्शन कराना है। एच टू ओ बनेगा, हाइड्रोजन नहीं है इसमें, ओके, इस कार्बन में हाइड्रोजन नहीं है तो ना OH से रिएक्शन होगा ना O से रिएक्शन होगा। इस कार्बन पर दो हाइड्रोजन हो तो ये रिएक्शन करता है, एक हाइड्रोजन हो तो ये रिएक्शन करता है। यहां पर हाइड्रोजन ही नहीं है, नो रिएक्शन। और यही कारण है कि इसमें कोई कलर नहीं आता है, रिएक्शन ही आगे नहीं बढ़ती है। तो ये है पूरी तरह से ट्रिकी है साइंस, ट्रिकी है रिएक्शन, करके देखो बहुत अच्छा लगेगा। देखने में जो चीज़ ज़्यादा भारी होता है वो उतना ही आसान होता है, बस उसको करने आना चाहिए हमें।